Hello students and aspirants, स्वागत है आपका हमारे YouTube चानल Daily GS Doze पर हमेशा की तरह एक बार फिर हम आजिर हो गए है अपने Daily Current Affairs के वीडियो के साथ तो आज हम लेकर आए हैं 26 नवंबर 2021 के Important Headlines and Current Affairs बात करते हैं सीधे सवालों से पहला सवाल कह रहा है Recently World's First DART Mission is Launched by तो यह पहला आप कह सकते हैं इस तरह का Mission है जिसमें इंटेंशनली एक Asterioid को आपको पता होगा कि अगर Space Science की बात करें तो Asterioids जो बहुत तेजी से बढ़ते हैं किसी भी प्लानेट की तरफ बहुत ज़ादा नुकसान पहुचाते हैं ने प्लानेट की बहुत ज़ादी के लिए ट्रेव देख ज़ादा कहले एक बात के अंटेंशनली उसमें कि इस स्पेस क्राफ जो है वो थिए जाता है वो उसको उसको क्राश जाता है जाता है इसली एक राशा जाता है पहली बार बाए NASA Moving on to next question Recently India, Maldives and Sri Lanka Organized which exercise Very important question अगर आप UPSI के aspirant है तो आप जान रहे होंगे कि इस समय जो है जो papers आ रहे हैं UPSI के तीन shift में जो papers हो रहे हैं इसमें exercises का बहुत रोल है एक से दो question exercises के जरूर आ रहे हैं अगर आप क्या shift जो है तो वो एकसीड भी कर रहा है तो इस तरीके से questions जो होते है exercise के defense exercises के यह बहुत important होते हैं सारे ही papers के लिए बात करे हाली में भारत, Maldives और Sri Lanka की जो अभी exercise होई है उसका नाम है दोस्ती exercise अगर हम बात करे कि क्या core motive रहा है इस exercise का तो वो है actually working over how to curb sea pollution जैसे काई बार oil spill हो जाता है sea में समुदर में जो ships जाते हैं तेल लेके वो oil spill हो जाता है गिर जाता है उससे काफी जाता है जो aquatic life उनको harm पहुँचता है और भी काफी तरीके कि sea pollution है जो ships से और जो आप कह सकते हैं जो water bodies से carry out किये जाते हैं जो water transport चलता है उस पे तो उनको कैसे कम किया जाए और कैसे अपनी sea bodies और water bodies को कैसे as it is उनके natural form में प्रिजर्फ किया जाए उसके उपर ये पूरी exercise जो है वो base judges का नाम है दोस्ती exercise तो आप समझ रहे हैं कि virtual science lab for children खोल दी गई है याप उसको online attend कर सकते हैं you can learn how to make different experiments in a particular field like physics, chemistry, biology and science तो ये जो है वो launch की गई है by Dr. Jitendra Singh moving on to next question who has recently been appointed as the ambassador to Ukraine तो भारत की तरफ से कौन राजदूद बना दिया गया है Ukraine देश का तो उनका जो नाम है वो है Harsh Kumar Jain moving on to next question तो अब पूरे विश्व में लाहर जो है पाकिस्तान की उसको जो है ऐसी सिटी घोशित कर दिया गया है ऐसा शहर घोशित कर दिया गया है जो सबसे जादा पलुटेड है सबसे जादा जहाँ पे गंदगी फैली हुई है if we talk about any city in the whole world moving on to next question recently मेहमदुल्ला रियाद takes retirement from test cricket आपको पता है कि बहुती रिनोट क्रिकेटर है सवाल पूच रहा है कि he belongs to which country इनोंने हाली में test cricket से सन्यास ले लिया है और ये बिलॉंग करते हैं बांगलादेश की cricket team से बात करते हैं अगले सवाल की क्योंकि जिसे आपको पता है कि word of the year I'm very sorry word of the year जो है वो हर साल लांच किया जाता है बिल डिफिर्ट काइंड आफ रिनोट कंपनीज और रिनोट ब्रांच बांच रिनोट ब्रांच रिनोट रिनोट ब्रांच आपको बात करें कि Collins Dictionary की Oxford Dictionary की तो फिलाल ये लोग जो है अपने साल भर का एक important word of the year जो है एक important significance के साथ लांच करते हैं Collins Dictionary World 2021 जो है वो रहा NFT जिसका full-farm है non-fungible token अगर हम बात करें कि Oxford Dictionary का word of the year 2021 क्या रहा तो वो था wax जिसको हम अगर spell करें तो वो होगा V.A.X क्योंकि V.A.X जो wax word होता है इसका अर्थ होता है vaccine and we all know कि vaccine का क्या significance रहा है इस particular year 2021 में so marking that significance and importance quite relevant जो Oxford Dictionary थे उन्होंने wax को consider किया as word of the year 2021 और कि Collins Dictionary की बात करें then they considered NFT whose full-form is non-fungible token as their word of the year 2021 moving on to the next question book और author का question है name the author of the book Conversations India's Leading Art Historian Engage with 100 Themes and More तो आप देख रहे हैं कि ये पूरा टाइटल है ये कोई आपको पारा नहीं लिखा गया है there's no line connected to it it's whole title of the book जिसमें कहा जा रहा है Conversations India's Leading Art Historian Engage with 100 Themes and More यानि भारत के इतिहासकारों की बात होगी along with 101 themes कितनी themes पे 101 से अधिक themes पे कैसे भारत की इतिहासकारों ने काम किया है अदेका वाप फे ब्यूटफुफू लाइं you can say splendid work pieces तो उसके उपर जो चर्चा की थी ये पूरा ही जो है पूरा ही समागम है इस बुक में जिसके जो ऑथर है उनका नाम है BN Goswami Ji Moving on Next question Recently Magdalena Anderson has become which country's first female prime minister जिसा कि आपको पता है कि जब भी new president या new prime minister appointment होता है किसी भी country में वो अपने आप में बहुत जादा important headline बन जाती है और हमारे papers के लिए अगर देखा जाए exam point of view से तो बहुत important question भी बन जाता है तो अगर बात करें कि नाम दिया है सवाल में और पूछ रहा है कि किस देश की पहली जो है prime minister यानि पहली महिला prime minister बन गई है ये Magdalena Anderson इनका नाम है और ये जो हैं बनी है first female prime minister of Sweden Moving to next question Essentially which country's former dictator two do one dies तो किस सवाल पूछ रहा है कि किस देश के जो dictator थे पुराने रह चुके है now dictatorship is actually working there but ये जो थे he had been a former dictator there उनका नाम है two do one dies now he has died due to some circumstances question is asking कहां के dictator रह चुके है ये तो ये है South Korea के dictator रह चुके है इसी तरह से we discussed about all the important headlines and current affairs from the exam point of view we discussed it with you hope कि आपको ये current affairs or headlines quite important लगे होंगे relevant लगे होंगे for your upcoming papers and its preparation now moving on to the other section of the video जिसमे हम बात करते है word of the day की हम रोज एक एसा English का word लेके आते हैं जो आपकी communication skills को strengthen करता है और आपकी vocabulary के collection को और मजबूत बनाता है whenever you have that urge to find the correct word at the right moment we'll help you out with this section word of the day if you attended daily current affairs section तो आज का जो वर्ड है वो है thrive thrive को गर आप हिंदी में कभी आपने सुना हो किसी को कहते की फलना फूलना या फलते फूलते रहो तो it's kind of a blessing आपके सकते है जिसमें आपको bless किया जा रहा है कि you keep on growing with all the happy and good experiences and you thrive towards success यानि कोई भी चीज़ बहुत अच्छे state में with all the positive feedback and all the pros of it it grows quite naturally जैसे meaning मेर आप देखे तो लिखा है flourish जैसे कि किसी भी चीज़ को उगने देना let them grow let them live nicely let them be you know be towards success in a very positive kind of way अगर synonyms की बात करें प्रयावाची की बात करें तो prosper अमको पता है कि कोई भी चीज़ grow करती है prosper करती है और फलती फूलती है तो उसे हम we can use it as a synonym to the word thrive एंटॉनिम की बात करें यानि विलों की बात करें तो उसका जस्ट उपोसित हो जाएगा fail कोई भी चीज़ जब इसके अपने डिरेक्शन में है towards success it's growing naturally it's flourishing and prospering away way too good तो उसका अगर अपोसित करेंगे तो बेसिकली कोई भी चीज़ जब फेल हो जाएगी यही करने में that would be the pretty antonym of the word thrive अब हम देखने है कि कैसे इस word thrive को we could use in our sentence form so the sentence here says education groups tend to thrive an organization यानि जो education groups होते हैं they basically work towards the success by preparing the students they work towards the success of an organization wherever the student goes to perform their particular duties and tasks तो किस तरीके से education sector है जो education groups है वो कैसे किसी भी organization की success के picture responsible होते हैं यह हमने जाना इस word के usage से इस particular sentence में तो इस तरीके से आप भी इस word को और बाकी सारे ही words जो अपने हम daily current affairs के video में रोज डिसकस करते हैं उने अपने regular communication skills में regular English vocabulary skills में लाके use कर सकते हैं और you can make your communication skills more captivating and more strong moving on to the last section of the video जिसमें हम बात करते हैं homework के section में एक ऐसे question की जो quite important रह चुका होता है कई बार पुछा जा चुका होता है previous question में और जिसके आगे आने वाली संभावना बहुत जादा होती है तो आज का सवाल है when was the Kyoto Protocol held Kyoto Protocol जो है मैं आपको बतादू इसका core motive रहा है कि how to stop carbon emissions and gas emissions from the from the planet earth and because कहीं न कहीं ये सब greenhouse gases or global warming में responsible है तो environment protocol था ये all over based इसका जो date है वो मैं आप से शेर करती हूँ 11 December को ये हुआ था now your task is to tell us in the comment section कि ये particular Kyoto Protocol जो है वो किस साल जो है organize किया गया था अगर आप EVS की बात करें environmental sector की बात करें UPSC में भी EVS का बहुत बड़ा रोल होता है कैसे environment में कौन-कौन से protocols हुए है कौन-कौन से conservation हुए है कौन से big missions हुए है to save it from different hazards और उसको डिवा स्टेट होने से बचाने के लिए तो इस तरह के सवाल बहुत पूचे जाते हैं Kyoto Protocol, Montreal Protocol ये बहुत बार सवाल paper में भी आ चुके है तो आज का सवाल इसका जवाब अप हमें comment section में बताइएगा options है 1992, 1997, 2003, 2009 date I have already told you 11 December इस दिन ये Kyoto Protocol जो है वो इन रन लाया गया था उमीद करते हैं आपको ये सवाल जो है वो समझ में आया होगा बात करें कल के सवाल की तो कल के Daily Current Affairs में जो homework का सवाल हमने पूछा था quite important सवाल था simple सवाल था जिसमें इस सवाल पूछ रहा था कि कौन सा gland which gland is the largest in the human body चार options के वाद इसका जो सही जवाब है वो है liver liver जो होता है वो पूरे मानव शरीर का पूरे human body का सबसे बड़ा gland होता है और ये जो question है ये कई बार General Science के तरफ कई papers में पूछा जा जोका है तो हमने दोनों कल के daily current affairs का answer आपके साथ discuss किया आज का question आपके साथ share किया उमीद करते हैं कि आज के question के जवाब आप हमें comment section में जरूर बताएंगे आपके comment को हम pin करेंगे और कल के daily current affairs के वीडियो में इस question के जवाब के साथ आपके पास जरूर हाजिर होंगे इसी के साथ बिदा लेते हैं आपसे मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में तब तक के लिए जारी रखे अपनी त्यारी keep boosting your preparation with videos of daily GS doors and thank you for subscribing and watching our video